स्वागत है बच्चों आपका सेल्फ स्टडी के इस चैनल में। और आज की हम अपनी बेसिक लेक्चर थर्ड जो है कि एडवर्ब, उसकी क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। पार्ट 1 है क्योंकि इसको मैं दो पार्ट्स में रखने वाला हूँ। एक पार्ट में अगर मैं रखूँगा या एक वीडियो के अंदर रखूँगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती है, तो इसलिए सोचा कि इसको अलग अलग पार्ट्स में ही रखते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, बच्चे को आसानी से चीज़ें समझ भी आ जाएंगी। और थोड़े थोड़े टाइम में ऐसा होता है कि ज़्यादा लंबा टाइम काफ़ी लोग नहीं देख पाते, काफ़ी बच्चे नहीं देख पाते, तो मैंने सोचा कि एक एक पार्ट करके ही इनकी कंप्लीट करवा देते हैं। ओके, तो जो हम एडवर्ब करने वाले हैं, इससे पहले जो दो बेसिक लेक्चर मैंने करवा दिए हैं, एक तो मैंने नाउन कंप्लीट करवा दिया है बेसिक, मैंने आपको एडजेक्टिव कंप्लीट करवा दिया, और वहाँ पर मैंने आप लोगों को इनकी प्रैक्टिस भी करवाई थी कि आप एक सेंटेंस में एडजेक्टिव कैसे पहचानेंगे, नाउन कैसे पहचानेंगे। अगर ये वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो इसके लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप जाकर वहां देख सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस नहीं है, व्यूज़ बढ़ाइए जाके। ओके, मेन पॉइंट पे आते हैं हम, जो आज का लेक्चर है एडवर्ब। एडवर्ब क्या काम करता है? Adverb it qualifies a noun, sorry adjective के ऊपर आ रहा हूँ। It qualifies a verb, adjective और ए एडवर्ब। देखिए, एक ये जो है एडवर्ब, वो वर्ब को क्वालिफाई, क्वालिफाई का मतलब है कुछ बताएगा वर्ब के बारे में, वो कुछ बताएगा एडजेक्टिव के बारे में, या फिर वो कुछ बताएगा अपने बारे में। तो ये इन तीनों को जो है वो क्वालिफाई करता है, या फिर कहें सिंपल भाषा में वो इन तीनों के बारे में कुछ ना कुछ बताता है। देखिए, एडजेक्टिव क्या कर रहा था? एडजेक्टिव नाउन या फिर कहें प्रोनाउन के बारे में बता रहा था, उनके बारे में कोई विशेषता बता रहा था, चाहे वो नेगेटिव चाहे पॉजिटिव, वो एडजेक्टिव का काम था। क्लियर। अब एडवर्ब का क्या काम है? एडवर्ब का काम है कि वो वर्ब के बारे में बताए, यानी क्रिया जो एक्शन हो रही है उसके बारे में बताए कि कैसी हो रही है, स्मूथली हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा खतरनाक वे में हो रही है, जो जैसी भी हो रही है। अभी एग्जाम्पल के थ्रू हम उनको समझने वाले हैं। तो वर्ब के बारे में बताए या एडजेक्टिव के बारे में बता दे या फिर खुद अपने बारे में बता दे, तो ये जो होते हैं वो होते हैं एडवर्ब। क्लियर हुआ? मतलब इनके बारे में बता दे, वो उनको कहते हैं हम एडवर्ब। एग्जाम्पल के थ्रू इन चीज़ों को समझते हैं। यहां पर मैंने एक सेंटेंस लिखा है, मुझे वैसे ये बीच में लिखना चाहिए था, a horse runs fast, a horse runs fast. अगर मैं इस सेंटेंस को अगर ब्रेक करने की बात करूं, ब्रेक इन the sense कि अगर एक एक वर्ड अलग करूं, मैं बताऊं पूछूं कि आपके से कि ये ए क्या है, ए है आर्टिकल। देखिए तीन ही आर्टिकल होते हैं, मैं फिर से बता देता हूं, तीन ही आर्टिकल होते हैं, a an the, a an the, तीन आर्टिकल होते हैं। तो ए क्या हो गया यहाँ पे, आर्टिकल हो गया। क्लियर। और अब दो चीजें बची, हॉर्स और रन्स। अब हॉर्स एंड रन्स बचे, तो मैंने एक बात आप लोगों को बताई हुई है कि बिना सब्जेक्ट और ये वर्ब, बिना वर्ब के कोई सेंटेंस नहीं बनता। तो वर्ब तो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट 100% आएगा। जो आगे की जो वीडियोस आने वाली हैं, मैं आप लोगों को जब वो वर्ब करवाऊंगा, तो वहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सेंटेंस कितने टाइप के हैं। वहां पर ये वाला जो कॉन्सेप्ट है सेंटेंस वाला कि एक वर्ब का होना जरूरी है, उसका सब्जेक्ट होना जरूरी है, तो वहां पर आप इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। क्लियर? तो अब इतना समझो कि बिना वर्ब के सेंटेंस बनता नहीं, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट 100% आएगा। क्लियर? अब एक चीज देखिए, यहाँ पर इस सेंटेंस में ए जो हो गया वो आर्टिकल हो गया। क्लियर? हॉर्स और रन्स बचा। अब बात करें कि इसमें वर्ब क्या होगी। वर्ब फिर से बता देता हूं, वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जो एक्शन को बताता है, जो एक्शन को बताता है, और जिसमें तीन फॉर्म होती हैं, जिसकी तीन फॉर्म होती हैं। अभी फिलहाल के लिए मैंने इतना ही बताया हुआ है क्योंकि इतनी ही डेफिनेशन काफी है वर्ब पहचानने के लिए जब तक हम बेसिक पर हैं। ओके, अब इसमें देखें तो हॉर्स अगर आप गए तो आपने नाउन का अगर लेक्चर लगाया हुआ है तो हॉर्स तो एक जानवर का नाम हो गया, एक एनिमल का नेम हो गया, तो ये तो नाउन हो गया। किसी चीज का नाम होना वो क्या कहलाता है, एक नाउन कहलाता है, तो ये तो नाउन हो गया। अब जो ये वर्ड बचा वही तो वर्ब बनेगा, तो ये रन हो गया, रन जो हो गया वो वर्ब हो गया। क्लियर? ए हॉर्स रन्स, ये जो हो गया रन्स यहाँ पर वर्ब हो गया। अब इस रन्स को करने वाला कौन है, ये हॉर्स, तो हॉर्स बन गया आपके सामने सब्जेक्ट। क्लियर हुआ? तो ये बन गया सब्जेक्ट। यहां पर आज यहां पर हो जाती हैं अपनी चीजें क्लियर। अब क्या करें, अब देखिए एक ये चीज हटा देता हूं। अब अगर मैं इस फुल स्टॉप को हटाकर मैं यहां लिख देता हूं fast, fast, clear, a horse runs fast. अब जरा सोचकर देखिए, क्या ये फास्ट वर्ड क्वालिफाई हॉर्स को कर रहा है या रन्स को कर रहा है? फिर से सुनिए मैं क्या पूछ रहा हूं। ये जो फास्ट जो वर्ड आया है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है? क्वालिफाई इन the sense किसके बारे में बता रहा है? वो क्या हॉर्स के बारे में बता रहा है या रन्स के बारे में बता रहा है? जरा सोचिए, वीडियो पॉज करिए और सोचिए। ओके, आपने सोच लिया होगा उम्मीद करता हूं। देखिए ये जो फास्ट वर्ड जो है वो हॉर्स के बारे में अगर बताता तो हॉर्स से पहले आता, जैसे a fast horse, a fast horse runs. Clear? तो ये फास्ट जो है यहां पर इस हॉर्स के बारे में बता रहा है, इसलिए इससे पहले आया हुआ है। क्लियर? अब अगर इससे पहले आया हुआ है, इस हॉर्स के बारे में बता रहा है, एक नाउन के बारे में बता रहा है, तो इस वर्ड को क्या कहेंगे? इस वर्ड को कहेंगे हम एडजेक्टिव। क्लियर, ये हो गया आपके एडजेक्टिव। अब ये वाला वर्ड इस बार हॉर्स के बारे में नहीं बता रहा है, तो ये किसके बारे में बता रहा है? ये रन्स के बारे में बता रहा है। रन क्या है? वर्ब है। और जो वर्ड वर्ब के बारे में बता दे उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं एडवर्ब। क्लियर। अब काफी सारे बच्चों के दिमाग में एक क्वेश्चन ये आ जाता है कि सर क्या एडजेक्टिव की पोजीशन हमेशा नाउन के पहले ही होगी क्या? क्या वो नाउन के बाद में नहीं आ सकता? क्या यहां पर अगर हॉर्स यहाँ ये फास्ट अगर नाउन के बाद में रखा हुआ तो ये हॉर्स को क्यों नहीं क्वालिफाई कर सकता है? तो एडजेक्टिव, क्योंकि हमने पिछले लेक्चर में क्या देखा था कि एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है, एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है। <coughs> सॉरी, तो यहां पर फास्ट जो है वो एडवर्ब बना हुआ है और यहां पर फास्ट जो है वो एडजेक्टिव बना हुआ है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि सर क्या फास्ट हॉर्स को अगर क्वालिफाई करे तो बाद में नहीं आ सकता क्या? क्या एक एडजेक्टिव किसी नाउन को क्वालिफाई करे तो क्या बाद में नहीं आ सकती क्या? बेशक आ सकती है। पिछले वाले लेक्चर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि Ram is smart, <coughs> sorry, Ram is smart. अब जरा देखिए, ये जो स्मार्ट is जो होगी वो मेन वर्ब होगी, राम क्या हो गया यहाँ पे? सब्जेक्ट हो गया। मैंने कहा एक वर्ब, एक सेंटेंस में वर्ब का आना जरूरी है, तो ये वर्ब उसके लिए सब्जेक्ट आना, ये रहा। क्लियर। अब स्मार्ट क्या है? स्मार्ट जो है वो इसके बारे में बता रहा है, राम के बारे में, तो ये हो गया एडजेक्टिव। एडजेक्टिव आ गया यहाँ पे। यहां पर तो क्वालिफाई करने के लिए एडजेक्टिव तो बाद में आ गया नाउन के। तो सर यहां पर क्या दिक्कत थी? यहां पर दिक्कत ये थी, देखिए अगर कोई वर्ड या कहें एक एडजेक्टिव किसी नाउन को क्वालिफाई कर रहा है और उसके बाद में लगाया जा रहा है, तो कंडीशन ये है कि वहां पर लिंकिंग वर्ब का आना जरूरी है, लिंकिंग वर्ब का आना जरूरी है। तो कहां यहां पर लिंकिंग वर्ब है? रन्स, ये तो कोई लिंकिंग वर्ब नहीं है। लिंकिंग वर्ब क्या होती है? लिंकिंग वर्ब बी की फॉर्म, बी की फॉर्म, ये चीजें मैं करवा चुका हूं, क्योंकि अगर मैं सारी चीजें फिर से वो वाली करवाऊंगा तो लेंथी वीडियो हो जाएगी, तो ये कॉन्सेप्ट नहीं हो पाएगा। तो पीछे वाली वीडियो जरूर देखें, आपको अच्छे से पता चलेगा बी की वर्ब क्या होती है। वहां पर मैंने करवाई हुई है, 8 वर्ब होती हैं, जब भी वो मेन वर्ब का काम करे तो उनको लिंकिंग वर्ब कहते हैं, और उनके बाद कभी भी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं आता, उसके बाद क्या आते हैं? Subject complement. Subject complement क्यों आते हैं? क्योंकि ये सब्जेक्ट के बारे में बता रहा है। क्लियर यहाँ पे? ओके। तो ये जो फास्ट है वो इस रन्स को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए ये बन गया एडवर्ब। क्लियर। और यही सेम टू सेम वर्ड जो है वो एडजेक्टिव भी बन सकता है अगर आप इसको हॉर्स के पहले लिख दो तो। क्लियर हुआ यहाँ पे, समझ में? अब एक एग्जांपल और देखते हैं। A fast horse runs fast. अब जरा इसको देखो जरा, एक तेज घोड़ा दौड़ता है तेज, एक तेज घोड़ा दौड़ता है तेज। अब इसको अगर आप ग्रामेटिकली अगर देखें तो बिल्कुल सही है, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन बोलते वक्त बड़ा थोड़ा सा अजीब सा लग जाता है, एक तेज घोड़ा दौड़ता है बड़ा तेज, तो मतलब है ही तो वो तेज, तो वो चीजें बार बार तेज क्यों लगा रहे हैं। बट ग्रामेटिकली मैं आप लोगों को यहाँ पे एक चीज समझाना चाह रहा हूँ कि ये जो फास्ट है और यहाँ पर ये जो फास्ट है, इसमें फर्क क्या है। देखिए फर्क ये है कि ये जो फास्ट है इस नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर ये एडजेक्टिव बना हुआ है, लेकिन ये जो फास्ट है वो इस रन्स को यानी एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर ये एडवर्ब बना हुआ है। क्लियर? तो एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में एडजेक्टिव वर्सेस प्रोनाउन वाले में समझाया था। और टेंशन ना ले, जब इसका सेकंड पार्ट आएगा तो मैं भी उसके अंदर भी एडवर्ब, एडजेक्टिव, एक ही वर्ड जो है वो एडजेक्टिव बन रहा है, वो वहां पे वर्ब बन रहा है, वो वहां पर एडवर्ब बन रहा है, वो चीजें भी मैं आप लोगों को कराने वाला हूँ, जिसका इसमें जो एडवर्ब का सेकंड पार्ट आएगा तो वहां पर भी और चीजें हमें क्लियर हो जाएंगी, कॉन्सेप्ट को और अच्छे से चीजों को समझेंगे। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर एक छोटे एग्जाम्पल से हमने चीजें समझी, और अब आपके सामने कुछ तीन एग्जाम्पल के थ्रू मैं आप लोगों को ये एडवर्ब थोड़ा और क्लियर करता हूँ। फिर हम इसके बाद इसके टाइप पे चलेंगे, और फिर आपको एक छोटा सा वर्क मैं आप लोगों को घर के लिए दूंगा, होमवर्क जो आप घर पे आराम से कर पाएं, ताकि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट कितना समझ में आए, आप अपने आप को इवेल्युएट कर पाएं, समझ पाएं, रिजल्ट जान पाएं कि आपने कितना सीखा और कितना नहीं। क्लियर? तो यहाँ पर आप देखें कि तीन सेंटेंस लिखे हुए हैं। The president rewarded the extraordinarily brave soldiers. Clear? इसका मतलब क्या है कि प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति ने रिवॉर्ड किया, सम्मानित किया किनको? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली ब्रेव यानी बहुत ज्यादा अत्यधिक बहादुर सोल्जर्स यानी सैनिकों को। क्लियर? अब इस सेंटेंस को अगर हम ब्रेक करें तो ब्रेक करने की शुरुआत हमें किससे करनी है? ब्रेक करने की हमें शुरुआत करनी है वर्ब से। जो भी सेंटेंस हमें ब्रेक करना है उसकी शुरुआत हम करेंगे वर्ब से, इस चीज का ध्यान रखना है। तो रिवॉर्डेड यहां पर क्या होगी? मेन वर्ब या कहें वर्ब, क्योंकि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं है ना, इसलिए इसको वर्ब ही कह दो, ज्यादा बेटर रहेगा। तो the president rewarded the extraordinarily brave soldiers, तो रिवॉर्डेड हो गया आपके सामने वर्ब। अब सब्जेक्ट कौन होता है? एक बार फिर से मैं बता देता हूं, सब्जेक्ट होता है डूअर। सब्जेक्ट होता है डूअर। डूअर का मतलब होता है जो एक्शन को करता है, और एक्शन कौन बताता है? एक्शन बताती है वर्ब। एक्शन बताती है वर्ब। एक्शन क्या हुआ है इस सेंटेंस में? एक्शन हुआ है सम्मानित करने का, और सम्मानित करने का काम कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट कर रहा है। तो प्रेसिडेंट क्या बनेंगे यहां पर? यहां पर बनेंगे सब्जेक्ट। अगर मैं प्रेसिडेंट, ये जो वर्ड है इसका अगर मैं पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछूं तो ये हो गया नाउन, और नाउन में भी क्या होगा? ये कॉमन। कॉमन क्यों होगा? क्योंकि प्रेसिडेंट एक पोस्ट का नाम है, वो किसी पार्टी, किसी देश या किसी समूह में भी तो हो सकता है ना। तो प्रेसिडेंट एक पोस्ट का नाम है, तो यहां पर हो गया ये कॉमन। क्लियर? तो चीजें यहां पर क्लियर होगी, दो वर्ड्स हमारे सामने अच्छे से पता चल गए। अब आगे चलते हैं। The president rewarded whom. देखिए वर्ब से एक टेम्पररी तौर पे मैंने आप लोगों को कहा था वर्ब से व्हाट या होम का रिप्लाई, what से व्हाट या होम का रिप्लाई आप लोगों को क्या देगा? आप लोगों को ऑब्जेक्ट देगा। और एक और चीज होती है, ऑब्जेक्ट कौन होता है? ऑब्जेक्ट क्या होता है? रिसीवर। रिसीवर क्या होगा भैया? रिसीवर मतलब कि एक्शन का रिसीवर। एक्शन जो हो रहा है, देखिए इसको करने वाला कोई होगा और ये एक्शन किसी के ऊपर होगा, और वो होगा किसके ऊपर? वो ऑब्जेक्ट के ऊपर होगा। तो इसीलिए लिखा जाता है जो ऑब्जेक्ट होता है वो रिसीवर होता है। और एक टेम्पररी तौर पर आप लोगों को जानना ही है ऑब्जेक्ट कौन होता है, तो व्हाट या होम रख के देख लीजिए, आप लोगों को पता चल जाएगा कि ऑब्जेक्ट क्या है, क्या उस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट आया हुआ है कि नहीं आया हुआ है। तो व्हाट या होम से पता चल जाएगा। ये टेम्पररी तौर पर है, पक्का इसको मत मान लेना, थोड़ा सा ज्यादा पुख्ता ये कर देगा आपके सामने। चीजें करेंगे, चीजों को भी हम अच्छे से करने वाले हैं। ओके, फर्स्ट सेंटेंस के ऊपर फिर से आते हैं। तो आपके सामने लिखा हुआ है the president rewarded the extraordinarily brave soldier. अब यहां पर देखें, अब अगर आप रिवॉर्डेड से होम का रिप्लाई पूछें, the president rewarded whom, soldiers, तो आपके सामने आंसर मिल रहा है किसको रिवॉर्डेड किया? सोल्जर्स को। और रिवॉर्डेड यानी सम्मानित करने का काम हुआ किसके ऊपर? सोल्जर्स के ऊपर। यानी ये एक्शन का रिसीवर है, एक्शन का रिसीवर है तो ये क्या बनेंगे? ऑब्जेक्ट बनेंगे। ऑब्जेक्ट। अब ये सोल्जर्स जो हैं वो इंग्लिश ग्रामर में यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है इनका? इनका है नाउन। नाउन में भी क्या है? कॉमन। क्लियर? इतनी चीजें क्लियर होगी। ये जो दा लगे हुए हैं ना, ये रहा दा और ये रहा दा, ये है आर्टिकल, इसलिए मैं लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि तीन ही आर्टिकल होते हैं, तो इनको बार बार मैं मेंशन नहीं करने वाला हूँ। ओके, दो वर्ड्स यहाँ पर बचे हुए हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली, और एक यहाँ पर बचा हुआ है ब्रेव। अब आप सोचिए ये ब्रेव जो है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है? सोल्जर्स को कर रहा है, इस दा को कर रहा है, इस रिवॉर्डेड को कर रहा है, इस प्रेसिडेंट को कर रहा है, किसको कर रहा है? किसको कर रहा है? अब जरा सोचेंगे तो आपको पता चलेगा बहादुर कौन है? बहादुर सैनिक है। तो ये जो है वो एक नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, ये ब्रेव जो है एक नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, और जो वर्ड नाउन को क्वालिफाई कर दे उसको क्या कहते हैं? एडजेक्टिव कहते हैं। एडजेक्टिव कहते हैं। एडजेक्टिव में भी अगर मैं आप लोगों को इसका टाइप बताऊं तो क्वालिटेटिव, क्वालिटी बताने वाला। क्लियर हुआ? ये क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया। अब आप आते हैं इसके ऊपर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली ब्रेव। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली अत्यधिक, बहुत ज्यादा, वेरी क्लियर। तो ये किसको क्वालिफाई कर रहा है? क्या ये सोल्जर्स को क्वालिफाई कर रहा है? क्या अत्यधिक सोल्जर्स थे क्या, या अत्यधिक बहादुर थे? अरे अत्यधिक बहादुर थे, तो यानी ये वर्ड जो है वो तो ब्रेव को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या बनेगा आपके सामने? ये बनेगा adverb. Clear. The president rewarded the extraordinary brave soldiers, यानी प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति ने सम्मानित किया अत्यधिक बहादुर सैनिकों को। चीजें क्लियर हुई, हर एक वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच हमें पता चला, तो एडवर्ब का पता चल गया कि एडवर्ब कैसे काम करता है। एडवर्ब यहाँ पे एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है, पिछले वाले सेंटेंस में वो वर्ब को क्वालिफाई कर रहा था। क्लियर। आओ जरा अब यहाँ पर आते हैं, Mohan bought an extremely costly house near a beach. Mohan bought an extremely house costly near a beach. अगर इस सेंटेंस की हिंदी बताऊं तो मोहन ने एक बहुत ज्यादा महंगा घर खरीदा बीच यानी किनारे के नजदीक, यानी समुद्र किनारे के नजदीक। क्लियर। इसको ब्रेक करेंगे। ब्रेक करने की हमें हमारी जो शुरुआत होगी वो शुरुआत होगी <clears throat> sorry verb से। तो बोट क्या हो गया यहाँ पे? वर्ब हो गया। काम क्या है? खरीदना। और ये कर कौन रहा है? ये मोहन कर रहा है। तो मोहन क्या होगा यहाँ पे? सब्जेक्ट होगा। क्लियर। मोहन को इंग्लिश ग्रामर में पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है इसका? नाउन है। नाउन में भी क्या है? प्रॉपर है। क्लियर। अब वर्ब से व्हाट का रिप्लाई लेते हैं। Mohan bought what? Mohan bought a house. एक हाउस खरीदा उसने, एक घर खरीदा उसने। तो यहां पर क्या है? ये ऑब्जेक्ट बनेगा, क्योंकि रिसीवर मिल गया ना हमें, ऑब्जेक्ट का व्हाट का रिप्लाई मिल गया हमें, तो ये ऑब्जेक्ट है, नाउन है, कॉमन है, क्योंकि हर घर को तो घर ही कहेंगे। अब कैसा घर था? अरे भैया कॉस्टली था या चीप था, स्मॉल था, बिग था, कैसा था? तो ये जो वर्ड है वो इसके बारे में बता रहा नहीं बता रहा, तो ये हो गया एडजेक्टिव। अब कितना ज्यादा महंगा था ये चीज भी तो है हमारे सामने, एक्सट्रीमली, वेरी। तो ये जो चीज है वो इस कॉस्टली के बारे में बता रही है। तो जो वर्ड एक एडजेक्टिव के बारे में बता दे उसको कहेंगे हम adverb. Clear. Mohan bought an extremely costly house, यहां तक हो चुका है हमारे सामने। अब ये चीज बच गई है, ये क्या है? देखिए नियर जो है ना, ये दो है हमारे सामने, यानी नियर जो है वो प्रेपोजिशन भी है और वो एडवर्ब भी है। ये दो काम कर सकती है, यानी दो पार्ट्स ऑफ स्पीच हो सकते हैं इसके, ये एक तो या प्रेपोजिशन के या एक वो एडवर्ब के। प्रेपोजिशन कब होगा? आपके सामने लिखी हुई इसकी डेफिनेशन, अगर इसके बाद ऑब्जेक्ट हो तो ये क्या होगा? प्रेपोजिशन होगा। अगर इसके बाद ऑब्जेक्ट ना हो तो ये क्या होगा? एडवर्ब होगा। जैसे कम नियर, नजदीक आओ, तो नियर कहां हो? नियर का मतलब, नियर किसको क्वालिफाई कर रहा है? इस कम को, नजदीक आने को बोल रहा है। क्लियर हुआ? तो ये जो नियर है यहां पे एडवर्ब है। ओके, और यहां पर कुछ मैंने कॉमन एडवर्ब भी लिखी हुई है, एडवर्ब सॉरी प्रेपोजिशन भी लिखी हुई है, in, at, with, for, from, into, by, near, between, along, against etcetera और भी हैं। अभी फिलहाल मुझे इतनी कॉमन की जरूरत है तो हम इतने ही से ही काम चला लेंगे। जैसे जैसे आगे सेंटेंस में चल बढ़ेंगे तो वहां पर आप लोगों के सामने नई नई प्रेपोजिशन भी आती चलेंगे, आप लोग उनको पहचानते भी चलेंगे। ओके, अब इन चीजों को आपको ध्यान में रखना है कि प्रेपोजिशन कौन कौन सी होती हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को नियर के बारे में पता चल गया कि उसके बाद अगर ऑब्जेक्ट आए तो वो प्रेपोजिशन होगी। अब आते हैं यहाँ पर, तो ये नियर क्या है यहाँ पे? नियर है यहाँ पे प्रेपोजिशन।
अब बीच क्या है, ए आर्टिकल लगा हुआ है, ऑब्वियसली नाउन है, कॉमन है, तो ये बन गया आपके सामने इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। क्योंकि प्रेपोजिशन आएगी तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट तो आएगा ना। पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जो चीज़ है वो पत्थर की लकीर, आप लोगों को मानना ही मानना है कि भैया प्रेपोजिशन आए तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट आपको लगाना ही पड़ेगा। और ऑब्जेक्ट कौन होते हैं, नाउन या प्रोनाउन। मैं बहुत बार इस चीज़ को रिपीट कर चुका हूँ, बट करना भी पड़ रहा है। काफ़ी सारे लोग जो हैं वो या बच्चे जो हैं वो इस चीज़ को सुनेंगे शायद इरिटेट होंगे, सर बहुत बार हो गया, लेकिन करना भी पड़ता है, it's my duty. Okay, third sentence पे आते हैं। थर्ड जो सेंटेंस है, Sachin played really well in the last match. अब इसको इस सेंटेंस में वर्ब की पहचान करें तो वर्ब होता है यहाँ पर जो एक्शन को रिप्रेजेंट करें। प्ले, प्लेड, प्लेड तीन फॉर्म है, तो ये हो गया आपके सामने वर्ब। खेलने का काम हो रहा है, कर कौन रहा है, सचिन कर रहा है, तो सचिन क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट है। पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, नाउन है। नाउन में भी कौन सा टाइप है, प्रॉपर है। क्लियर हुआ। अब क्या इस वर्ब से, इस वर्ब को आपको ऑब्जेक्ट मिल रहा है, व्हाट या हुम का देख लीजिए। सचिन प्लेड what match, क्या आपको प्लेड मैच आपको रिप्लाई मिल रहा है? सर मैच मिल तो रहा है, उसने मैच खेला, लेकिन जरा यहाँ पर आप चीज देखेंगे ये लगा हुआ है इन प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन तो कहेगा मुझे तो ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ये लीजिए, ये आ गया प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो प्रेपोजिशन और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट का तो कोई लेना देना नहीं होता ना वर्ब से, ये बात तो मैं आप लोगों को बता चुका हूं। और ये जो चीज है वो साइड में हट जाती है। अब यहां पर ये रख लेते हैं, Sachin played, sir Sachin played well, sir ये हो सकता है। अरे ये जो चीज है वो तो इसको हाउ का रिप्लाई दे रही है, सचिन कैसा खेला, अरे सचिन तो अच्छा खेला, बुरा खेला, तो ये जो चीज है वो तो इस हाउ का रिप्लाई मिल रहा है, मैं तो कह रहा हूं व्हाट या हुम का रिप्लाई। क्लियर। तो ये वर्ड जो है वो आपके सामने ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा। अब जैसे मैंने थोड़ा सा हिंट आप लोगों को बता दिया, हाउ का रिप्लाई मिल रहा है, ये कैसा खेला, इस वर्ब के बारे में तो बता रहा है ना। ये वेल जो है वो इस सचिन के बारे में तो बता नहीं रहा, सचिन खेलने के बारे में बता रहा है कि सचिन कैसे खेला। तो सचिन खेला कैसे, तो बहुत अच्छा खेला। तो ये वेल जो है वो प्लेड के बारे में बता दिया, तो ये एक वर्ब के बारे में बता दे, उसको क्या कहेंगे हम, एडवर्ब कहेंगे। क्लियर, साफ लिख लेता हूं, एडवर्ब कहेंगे। अब कितना अच्छा, रियली अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा, तो ये रियली जो है इस वेल के बारे में बता रहा है, तो ये क्या होगा, एडवर्ब। जो खुद एक एडवर्ब के बारे में बता दे तो वो भी तो एडवर्ब होती है। क्लियर। तो आपने यहां पर देखा कि ये एक एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा था तो एडवर्ब बन गई। यहाँ पर खुद फिर से एक बार एडजेक्टिव के बारे में, एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा था तो एडवर्ब बन गई। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा था तो एडवर्ब बन गई, खुद एडवर्ब को क्वालिफाई कर रहा था एडवर्ब बन गई।
तो सारी चीजें हमने एक बार एक एक करके चीजों को देख लिया। ये तो एक शुरुआत है, बेसिक है। अब जो है हम चलेंगे इनके टाइप्स के ऊपर कि एडवर्ब की टाइप कितनी होती है। फॉर एग्जांपल कि जैसे मैंने आप लोगों को एडजेक्टिव कराया था, एडजेक्टिव में जो शुरुआत करवाई थी एडजेक्टिव में, तो आप लोगों को थोड़ी बहुत डेफिनेशन वहाँ समझाई थी, एक एग्जाम्पल के थ्रू वहाँ पे आप लोगों को बताया था। फिर टाइप के ऊपर गए थे, फिर हमने उनके प्रैक्टिस के लिए वहाँ पर एग्जाम्पल देखे थे। ये देखिए, ये आपके लिए होमवर्क, आपको घर पे ये काम करना है। जब अगली वीडियो आएगी तो हम इन्हीं सेंटेंस को करने वाले हैं। और इनके अलावा एक और कॉन्सेप्ट है कि एक वर्ड काफ़ी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है, वो ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, उसको एक बार और डिस्कस करना है क्योंकि जितनी बार वो चीज़ें सामने आएंगी कॉन्सेप्ट जो है वो क्रिस्टल क्लियर होगा हमारे सामने। ओके, तो चलिए इनके टाइप्स देख लेते हैं। एडवर्ब के जो टाइप हैं ये इतने ही नहीं है, और भी हैं। जब हम इसके बेसिक लेक्चर, अभी तो फिलहाल बेसिक लेक्चर पे, जब हम इसके डिटेल पे चलेंगे तो वहाँ उसके बारे में बात करेंगे। तो जरा देखिए, पहला जो टाइप है वो है टाइम। टाइम यस्टरडे हो गया, सून, लेट, अर्ली, रिसेंटली एटसेट्रा, कि टुमारो भी हो गया। अब ये जो चीज है टाइम, आप अगर वर्ब से व्हेन का रिप्लाई लेंगे ना तो आप लोगों को टाइम का पता चलेगा कि भैया कब गया, कल गया, जल्दी आया, लेट हो गया, पहले हो गया, अभी हाल फिलहाल में गया हूं, कल जाऊंगा। तो ये जो एडवर्ब है वो आपको टाइम बताएगा। देखिए एडवर्ब अगर ये टाइप जो है ना बहुत हेल्प करने वाले हैं आपके जब आप टेंस सीखेंगे, टेंस सीखेंगे ना, टेंस में ये रोल प्ले करने वाले हैं। मैं आप जब लोगों को टेंस कराऊंगा ना तो इन्हीं चीज को फिर से दोहराने वाला हूं वहां पे, क्योंकि टेंस में काम आएंगे। आपके सामने जो टेंस आएगा उसमें कोई ना कोई एक हिंट छुपा होता है, वो हिंट का काम यही है, ये वो हिंट है यहाँ पे। अभी वो उस चीज़ के ऊपर मैं नहीं जाने वाला हूँ क्योंकि कॉन्सेप्ट थोड़ा ना पेचीदा हो जाएगा, फिर वो टेंस के बारे में बात कर ली। तो यहाँ पर आपने देखा कि yesterday, soon, late, early, recently, तो ये जो चीज़ है वो हो गई आपके सामने टाइम बताने वाली एडवर्ब। प्लेस के बारे में बताती है। प्लेस जब आप वर्ब से वेयर का रिप्लाई लेंगे, here, there, up, down, upstairs, somewhere, the action perform here, कहाँ हुआ भैया, यहाँ हुआ, तो ये जो है वो स्थान को बता रही है। सर स्थान को बताने वाले तो नाउन होते हैं, मैंने कहा नाउन तो एक पर्टिकुलर नेम होता है ना, हियर कोई नाम तोड़ना है। क्लियर हुआ? There, up, down, ये जो चीजें होगी, अपस्टेयर, मैं अपनी चश्मा कहीं भूल गया हूँ, समवेयर, तो ये जो चीज होगी कहीं भूल जाना, कहीं यानी समवेयर। ओके, मैनर आओ, मैनर का मतलब होता है कोई काम कैसे हो रहा है, हाउ का रिप्लाई मिलेगा। जैसे अभी हमने वेल किया ना, सचिन प्लेड how, कैसे खेला, वेल, तो वो चीज होगी मैनर। तो ब्रेवली हो गया, कैसे कोई काम कर रहा है, ब्रेवली, नाइसली, रूडली, बहुत बेढंग से यानी स्वीटली बहुत प्यार से, ईजिली बहुत आसानी से, एटसेट्रा। तो ये मैनर यानी ढंग को बताते हैं कि कैसे काम कर रहे हैं। तो ये हाउ का रिप्लाई वर्ब से, ये जो चीजें हैं ना, व्हेन हो गया, वेयर हो गया, हाउ हो गया, जब आप वर्ब से इनका रिप्लाई पूछेंगे, the action perform when, तो वो आप लोगों को बताएंगे, ये जो व्हेन का रिप्लाई मिल होगा yesterday, the action perform yesterday, performed आएगा, the action performed yesterday, तो यस्टरडे आ गया, उसने बता दिया वहां पे।
क्लियर। अब बात करते हैं फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कोई काम कितनी बार हो रहा है, एक बार हो रहा है, दो बार हो रहा है, या हो ही नहीं रहा। How often, how often जो है वो आप वर्ब से जब how often का रिप्लाई लेंगे तो आपको फ्रीक्वेंसी पता चलेगी। जैसे daily, always, seldom, never. Daily यानी हमेशा, रोज, हमेशा, सेल्डम यानी अक्सर ना के बराबर, नेवर यानी कभी नहीं। और यहाँ पर मैंने एक जगह आप लोगों के लिए छोड़ रखी है, ये जो है वो स्पेलिंग टेस्ट के लिए। यहाँ पर आनी है एक स्पेलिंग ओकेजनली। आप लोगों को करना क्या है, वीडियो पॉज करनी है और ओकेजनली की स्पेलिंग लिखनी है, क्योंकि एग्जामिनर जो है वो ओकेजनली की स्पेलिंग पूछ चुका है काफी बार। ओके, वीडियो पॉज करिए। ओके, चलिए यहाँ पर मैं लिखवा देता हूँ। अगर आप लोगों ने लिखी होगी तो बेटर है, वरना देखो यार अगर ऐसे चीजें करेंगे हम नहीं लिखेंगे तो कोई फायदा नहीं है ना उस चीज को करने का। क्लियर, ओकेजनली, क्लियर, ओकेजनली, ये होती है ओकेजनली की स्पेलिंग, ध्यान रख लीजिए इसका। ओके, फ्रीक्वेंसी हो गया। अब बात करते हैं डिग्री। डिग्री का मतलब होता है इंटेंसिफाई करना, कोई चीज की कोई कम हो रहा था ये बता देना, या फिर अब कहें कि बहुत ज्यादा हो रहा है, इंटेंसिफाई, मात्रा, वॉल्यूम बढ़ा देना एक तरीके से उसकी करने की, जैसे होता है ना एम्पलीफाई कर देना उस चीज को। ओके, how much, तो आप वर्ब से रिप्लाई लेंगे how much, तो आप लोगों को डिग्री का पता चलेगा, जैसे very, enough, too much, far etcetera. Clear, ये हो गया आपके सामने एडवर्ब ऑफ टाइप की जितनी भी आप लोगों को बेसिक में जरूरत है मैंने आप लोगों को वहां पे करवा दी है। और इसके अलावा जो भी बच जाती हैं वो हम कब करेंगे, जब हम इसके डिटेल पे चलेंगे। जब हम इसके डिटेल पे चलेंगे तो उस चीज को हम करने वाले हैं, जितनी भी टाइप बच जाती हैं। क्लियर। अभी क्या है कि जब जैसे सेंटेंस आएगा तो वहां पर आप लोगों को पहचान पाओगे ना कि ये एडवर्ब है, एडवर्ब का कौन सा टाइप है, तो थोड़ी बहुत चीजें वहां क्लियर हो जाती हैं। तो प्रैक्टिस के लिए आप लोगों के सामने मैंने 5 एग्जाम्पल यहाँ पे रखे हुए हैं। क्लियर। आपको करना क्या है, ये वीडियो जब मैं बंद कर दूंगा तो आप लोगों को ये सेंटेंस करने हैं, ताकि आप लोगों को कोई काम मिला हुआ है आप इवेल्युएट कर पाए, वीडियो को फिर से देखें अगर चीजें समझ नहीं आई हैं तो बेटर रहेगा। और ये बहुत हेल्प करने वाला है आपको एडवर्ब समझने में। देखिए अगर आप ये काम करते हैं तो डेफिनेटली आपको एडवर्ब समझ आएगी, अगर नहीं करते हैं तो फिर तो कोई फायदा नहीं है कोई चीज भी आप लोगों को, कोई भी कॉन्सेप्ट। देखिए ये जो चीज़ है वो पेड में जाती है, जो मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, ये सच में मैं पेड कोर्स में मैं करवाता हूँ, ऐसे नहीं है कि फ्री में ही चीज़ें, बट मुझे लगता है कि बेसिक तो चीज़ों को पता होना चाहिए बच्चों को, तो इसलिए बेसिक यहाँ पर मैं करवाने की कोशिश कर रहा हूँ और पूरी कोशिश करूँगा कि पूरा का पूरा इंग्लिश ग्रामर का कोर्स यहाँ पर मैं करवा दूँ। तो वो करने के लिए तो आप लोगों को साथ देना पड़ेगा ना। साथ कैसे देंगे, आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा और वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, वो अभी से प्रमोशन कर रहा हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। तो वीडियो पसंद आई है तो अप्रिशिएट करिए इस चीज़ को, लाइक करिए और शेयर करिए, चैनल को भी शेयर करिए, वीडियो को भी शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को।
अगर इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो एक लिंक दिया हुआ है मैंने टेलीग्राम का, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए। फेसबुक का भी है, काफ़ी सारे मटेरियल आप लोगों को वहां पर मिल रहे हैं, मैं प्रोवाइड करवा रहा हूं, तो जाके ज्वाइन करिए इन सब चीज़ों को। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you.